दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो पर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारे सामने कुछ पार्ट्स रखे हुए हैं। ये automatic voltage stabilizer के पार्ट्स हैं। देखिए जैसे इसकी ये बॉडी है, फोल्डिंग बॉडी है, कई सारे पार्ट में डिवाइड है। और ये इसमें हम चार relay यूज करेंगे, legs, H T three input output के लिए, M C B, microcontroller circuit, switch input output देखने के लिए, volt meter और ये ट्रांसफार्मर। देखिए हम इसमें ट्रांसफार्मर यूज करेंगे, टोरो ट्रांसफार्मर है, कॉपर बाइंडिंग में है और काफी पुराना ट्रांसफार्मर है। ये ट्रांसफार्मर लगाने का मकसद ये है कि आपको हम दिखा सकें कि किस तरह से हम ये microcontroller kit इस पुराने ट्रांसफार्मर के साथ भी यूज कर सकते हैं। तो फिर जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा पूरा वीडियो। वीडियो हमारा बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब हम सबसे पहले इस बॉडी में सारे पार्ट वगैरह फिट करेंगे। हम जो पार्ट्स यूज करेंगे वो उनके बारे में समझ लीजिए। देखिए ये ट्रांसफार्मर है हमारा पाँच kVA ninety volt copper winding में। इसके बाद ये mcb है पच्चीस एम्पेयर। हम चार पीस रिले यूज करेंगे, पच्चीस एम्पेयर रिले हैं चौबीस वोल्ट, क्योंकि इसमें तीन ऑपरेटिंग रिले हैं और एक टाइमर और हाई कट के लिए रिले हैं। चार पीस लेग्स यूज किए हैं हमने। एक एच टी थ्री यूज करेंगे, तीस एम्पेयर के एच टी थ्री है ये। और एक switch है ये इनपुट और आउटपुट के लिए। volt meter है ये तीन सौ वोल्ट का। इसमें हमें सर्किट को ऑपरेट करने के लिए किसी ट्रिगर ट्रांसफार्मर की जरूरत नहीं है, क्योंकि माइक्रो कंट्रोलर सर्किट हमारा बिना ट्रिगर ट्रांसफार्मर के ही ऑपरेट होता है। ये देखिए दोस्तों, बॉडी में पार्ट्स हमने फिट कर लिए हैं। mcb हम बाद में लगाएंगे, इंडिकेटर का connection हम बाद में करेंगे, आपको दिखाते हैं। ये देखिए इसमें हमने ट्रांसफार्मर भी फिट कर लिया है, रिले भी लगा ली है, switch वगैरह भी लगा लिया है। अब हम इसके कनेक्शंस करते हैं, बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों। सबसे पहले जितनी भी रिले हमने लगाई हैं इन सबकी कॉइल का एक एक वायर हम आपस में कनेक्ट करेंगे, यानी इसे कॉमन वायर बनाएंगे सर्किट के लिए। किसी भी रिले में दो वायर निकले होते हैं कॉइल के, जिससे कि सर्किट का करंट रिले में जाता है और हमारी रिले ऑपरेट होती है। तो हम जितनी रिले हैं इन सबका एक एक वायर कॉमन कर लेंगे। ये देखिए, ये रिले का वायर हम कॉमन करते हैं, सोल्डर कर लेंगे।
देखिए अब ऐसे ही एक एक वायर हम रिले जितनी रिले हैं इन सबके दूसरे वाले पॉइंट से भी एक वायर निकालेंगे। ये वायर तो हमारा कॉमन हो गया, बाकी कॉइल का दूसरा वायर बचा है तो इतना ही लंबा वायर हम एक और निकालेंगे। जैसे एक यहाँ से निकालेंगे, एक यहाँ से, एक यहाँ से और एक यहाँ से। इस तरह से हमारे चार वायर और निकलेंगे जो कि हम सर्किट में कनेक्ट करेंगे। कि ये सर्किट के कनेक्शंस तो हमने निकाल लिए हैं। अब हम इसमें बाकी जो मेन लाइन से कनेक्शंस आएंगे वो करेंगे, बाकी ट्रांसफार्मर से जो हमारे वायर आएंगे वो रिले में कनेक्ट करके बताएंगे। तो चलिए अब ये बाकी जो वायरिंग है वो शुरू करते हैं। अब हम पहले mcb में वायर लगाकर mcb को फिट करेंगे बॉडी में, और mcb के जो कनेक्शंस होंगे वो आपको बता देते हैं। देखिए mcb के दो सिरे दे रखे हैं, दोनों सिरों पर हम वायर लगा लेंगे। इसमें से एक सिरा हमारा एच टी थ्री पर इनपुट पर चला जाएगा, यानी कि जो हमारी इनपुट सप्लाई आएगी वो एच टी थ्री के थ्रू पहले mcb में आएगी और mcb से दूसरा जो सिरा हम निकाल रहे हैं तार का, तो ये ये वायर हमारा इनपुट रिले के पोल पर कनेक्ट हो जाएगा। जैसे हम मान लीजिए इस रिले को इनपुट रिले बनाते हैं तो इसके पोल पर हम mcb से एक वायर निकालकर कनेक्ट कर देंगे, जिससे हमारी mcb इनपुट पर प्रोटेक्शन के तौर पर काम करेगी। तो इस तरह से हमारी जो मेन इनपुट आएगी स्टेबलाइजर में वो mcb के थ्रू आएगी। कभी भी कोई शॉर्ट सर्किट होता है या ओवरलोड होता है या स्टेबलाइजर में कोई फॉल्ट आता है तो mcb हमारी ट्रिप हो जाएगी। लगाने को हम mcb आउटपुट पर भी लगा सकते हैं, लेकिन उसमें यह होगा कि अगर स्टेबलाइजर के अंदर कोई दिक्कत आ रही है तो हमारी mcb ट्रिप नहीं होगी, क्योंकि वो स्टेबलाइजर के बाद होगी। और स्टेबलाइजर पहले यानी इनपुट पर हम mcb लगाते हैं तो ये हमारा डबल प्रोटेक्शन रहता है और ये ज़्यादा बेहतर रहती है। तो चलिए इसे भी फिट कर देते हैं। ये देखिए mcb से जो वायर निकला है इसे हम इनपुट रिले के पोल पर कनेक्ट करेंगे। ये देखिए ये इनपुट रिले का पोल कहलाता है, इस पर हम कनेक्ट कर देंगे।
ये अच्छे से टाइट कर देंगे इसे, और इसके बाद में एक वायर निकालकर हम इनपुट लेके एन ओ वाले पॉइंट से, रिले के पॉइंट भी समझ लीजिए। देखिए रिले का ये कॉमन पॉइंट रहता है, इसे पोल बोलते हैं। इसके बाद ये रिले का एन सी पॉइंट रहता है और ये रिले का एन ओ पॉइंट रहता है। तो अब हम इनपुट लेके एन ओ पॉइंट से एक वायर लेकर यहाँ से हम इसे टाइट करेंगे और इसे हम इनपुट टू रिले के कॉमन यानी पोल पर कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर ये कॉमन हो जाएगा। इस तरीके से यहाँ पर हम इसे टाइट कर देंगे। इसी तरह एक वायर हम आउटपुट रिले के पोल और हाई कट या टाइमर वाले रिले के पोल पर कनेक्ट कर देंगे। देखिए इन दोनों पॉइंट्स पर ये वायर हम कनेक्ट कर देंगे। देखिए अब हम करेंगे इसमें ट्रांसफार्मर कनेक्शंस, वो समझ लीजिए। ट्रांसफार्मर की पहली लूप हम इनपुट लेके एन सी पर लगाएंगे, दूसरी लूप हम इनपुट टू लेके एन सी पर लगाएंगे, तीसरी लूप हम आउटपुट लेके एन ओ पर लगाएंगे, चौथी लूप हम आउटपुट लेके एन सी और इनपुट टू लेके एन ओ पर कॉमन कर देंगे। तो अब ये connection भी कर लेते हैं। दोस्तों इस तरह से ट्रांसफार्मर्स की सारी लूप्स हमने रिले पर जितनी भी रिले हैं सब पर कनेक्ट कर ली हैं। अब एक वायर हम जो हमारी हाई कट वाली रिले है, हाई कट या टाइमर के लिए, इसके एन ओ वाले पॉइंट पर से एक वायर हम बाहर निकाल लेंगे जो कि हमारी आउटपुट होगी, यानी स्टेबलाइजर जो आउटपुट निकालेगा वो यहाँ से निकालेगा। ये हमारा आउटपुट वाला वायर है, इसे हम एच टी थ्री में कनेक्ट कर देंगे। इसे भी हम टाइट कर देते हैं अच्छे से। एक बात का हमें ध्यान रखना है, connection सारे अच्छे से टाइट करने हैं, कोई लूज ना हो। अगर लूज होगा तो फिर रिले हमारी चलेगी, इस चीज़ का हमें खास ध्यान रखना है। और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही साथ घंटे के निशान को भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके।
दोस्तों अब बारी है सर्किट को इंस्टॉल करने की, तो एक बार इसके connection समझ लीजिए। देखिए ये हमारा माइक्रो कंट्रोलर सर्किट है, इसमें हमारा तीन ऑपरेटिंग relay और एक high cut low cut timer के लिए ऑप्शन दे रखा है। तो इसमें connection इसके देखिए जीरो ट्वेंटी फोर वोल्ट जो लिखा हुआ है, यहाँ पर हमारी इनपुट सप्लाई आ जाएगी जो कि हमारी main transformer से आएगी। इसमें हमें किसी ट्रिगर ट्रांसफार्मर की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके बाद में देखिए ये जो सी ओ लिखा है, तो सी ओ ये जितनी भी रिले है हमारी, इन सब की कॉइल का एक कॉमन जो connection हमने निकाला था वो कॉमन connection यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद देखिए I P to लिखा है, I P to यानी इनपुट टू relay, जो हमारी इनपुट टू relay है इसकी कॉइल का connection हम यहाँ पर कर देंगे। I P one relay जो हमारी इनपुट relay है इसकी कॉइल का connection हम I P one पर कर देंगे। ओ पी यानी आउटपुट, जो हमारी आउटपुट relay है इसकी कॉइल का connection हम यहाँ पर कर देंगे। इसके बाद जो ये कट लिखा है, कट यानी जो हमारी हाई कट और टाइमर के लिए है, इसकी कॉइल का connection हम यहाँ पर कर देंगे। सेटिंग करने के लिए देखिए इसमें केवल एक ही प्रीसेट दे रखा है, इस प्रीसेट से ही इसके सारे स्टेप सेट होंगे और हाई कट भी इसी से सेट हो जाएगा। बहुत ही आसान है, आपको connection करके इसे चेक करके बताते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने सर्किट पर रिले के कनेक्शंस कर लिए हैं, main transformer से जो सप्लाई आनी है वो भी लगा दी है। अब बारी है volt meter के connection करने की, इनपुट आउटपुट switch के connection करने की, और फिर जो हम इनपुट सप्लाई के लिए या आउटपुट सप्लाई के लिए एच टी थ्री लगाएंगे पीछे, उसके कनेक्शन करने की। main transformer पर न्यूट्रल connection हमने अभी नहीं किया है, वो भी connection करेंगे। तो फिर लगभग हमारा सेट फाइनली है। ये थोड़ा बहुत जो connection बाकी लगे ये भी कर लेते हैं। दोस्तों volt meter के लिए जो हमने switch लगा रखा है जो कि हमारा इनपुट और आउटपुट दिखाएगा, इससे connection समझ लीजिए। देखिए इनपुट के लिए हम connection करेंगे, जो हमारी इनपुट relay है इसका कॉमन यानी पोल पर से एक वायर उठाकर हम जो हमारा ये टू switch हमने लगा रखा है इस पर लगा देंगे, जहां पर कि हमारा इनपुट लिखा हुआ है बॉडी पर उस पोर्शन में। और जो बीच वाला पॉइंट है तो ये कॉमन रहेगा, ये हम उठाकर volt meter पर connection कर देंगे। ये देखिए बीच में से उठाकर एक वायर हम volt meter पर लगा देंगे। और जो आउटपुट का connection हमें करना है, हम आउटपुट लेके पोल पर से भी उठा सकते हैं। आउटपुट लेके पोल पर से निकालकर हम switch पर आउटपुट वाले पोर्शन पर कर देंगे। और चाहे तो हम जो आउट जो हमारी हाईकट वाली relay है इसके एन ओ वाले पॉइंट पर भी कर सकते हैं। इससे ये होगा कि जैसे जब तक relay हमारी ऑन नहीं है यानी स्टेबलाइजर हमारा कट पर पड़ा हुआ है तब तक हमारा volt meter आउटपुट नहीं दिखाएगा। लेकिन अगर हमने कॉमन पर connection किया तो आउट स्टेबलाइजर हमारा आउटपुट भले ही निकाले या ना निकाले, मीटर हमारा वोल्टेज शो करता रहेगा। ये आपको देखना है कि आपको connection कैसे करना है। आप ऐसे भी कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं। और रही बात volt meter के दूसरे पॉइंट की, देखिए एक पॉइंट पर तो connection हम कर देंगे, ये जो switch हमने दे रखा है इनपुट आउटपुट के लिए इसके बीच वाले पॉइंट में से, और इस पर एक connection हम करेंगे जो हमारा न्यूट्रल का वायर आएगा, यानी हम जो मेन लाइन का न्यूट्रल देंगे एच टी थ्री पर और फिर ट्रांसफार्मर के न्यूट्रल पर, तो वहां से एक वायर उठकर यहाँ पर जाएगा। इस तरह से इसमें न्यूट्रल और फेस दोनों ही आ जाएगा। न्यूट्रल तो कॉमन रहेगा और फेस का जो वायर रहेगा वो हम switch के थ्रू इसे switch के थ्रू हम इसे सेट कर लेंगे, इनपुट या आउटपुट। देखिए switch भी इसका देख लीजिए, ये switch है। अगर हम आउटपुट पर इसे सेट करेंगे तो volt meter हमारा आउटपुट दिखाएगा, और हम इसे इनपुट पर सेट करेंगे तो volt meter हमारा इनपुट दिखाएगा। हम इसे बीच में रखेंगे तो इसमें किसी तरह का कोई connection नहीं रहेगा, तो मीटर हमारा ऑफ रहेगा। ठीक है, अब इसे connection कर लेते हैं। दोस्तों ये जो तीन वायर निकले हुए हैं इसे हम एच टी थ्री में कनेक्ट करेंगे। ये एक हमारा इनपुट वायर है जो हमारी mcb के थ्रू होकर इनपुट रिले कॉमन पर आएगा। ये हमारा न्यूट्रल वाला वायर है जो कि हमारा main transformer के न्यूट्रल पर हम कनेक्ट करेंगे। और तीसरा वायर हमारा आउटपुट का है जो जो कि हमारा आउटपुट यानी जो हाई कट वाली रिले है उसके हमारे एन ओ वाले पॉइंट से निकल कर आएगा, वो ये हमारा आउटपुट का वायर है। हम इसे कनेक्ट कर देंगे। इस तरह से हमारा इनपुट, न्यूट्रल और आउटपुट के कनेक्शंस हो जाएंगे। दोस्तों इस तरह से हमारे सारे कनेक्शंस लगभग कंप्लीट हो चुके हैं। अब हमें केवल इंडिकेटर का connection करना है। इंडिकेटर का connection भी आपको समझा देते हैं। ये देखिए, इसमें दो जैक दे रखे हैं। एक पर लिखा है एस डब्ल्यू, ये रीसेट switch का जैक है। हमें रीसेट switch यूज नहीं कर रहे हैं। अगर हम रीसेट switch यूज करेंगे तो हम यहाँ पर connection कर लेंगे। और ये दूसरा जैक है, ये एल ई डी का जैक है, इसमें एम जी सी तीन connection लिखे हुए हैं। अगर हम दो इंडिकेटर यूज करेंगे यानी दो एल ई डी यूज करेंगे, एक कट के लिए एक मेन के लिए, तो उसमें जी फॉर ग्राउंड और सी फॉर कट, कट वाले इंडिकेटर पर connection होगा, और एम फॉर मेन, इसमें मेन वाले इंडिकेटर पर connection होगा। अगर हम तीन सॉरी दो इंडिकेटर यूज ना करके केवल एक ही इंडिकेटर यूज करेंगे तो हम एम और सी वाला connection उस पर देंगे, जी वाले को हम छोड़ देंगे। तो हम अभी इसमें एक ही इंडिकेटर यूज करने वाले हैं, तो हम केवल एम और सी connection करेंगे। देखिए दोस्तों, ये इंडिकेटर के कनेक्शंस भी हमने कर लिए हैं। हमने केवल एक इंडिकेटर यूज किया है, तो हमने इसमें ये जो मिडिल वाला वायर है उसे छोड़ दिया है। चलिए अब इसे चेक करते हैं। इसे मेन लाइन से कनेक्ट करते हैं, ऑन करते हैं। ये देखिए, इसमें इनपुट दिखाना शुरू कर दिया है। हमारे स्टेबलाइजर ने अभी आउटपुट नहीं दिखा रहा है क्योंकि अभी इसमें हाई कट और टाइमर वर्क कर रहा है। ये देखिए, जब तक टाइमर इसका वर्क करेगा तब तक इंडिकेटर ब्लिंक करता रहेगा। और अगर हमें इसे जल्दी स्टार्ट करना है तो हम जो रीसेट वाला switch है इसे हम इस जैक को शॉर्ट कर देंगे या फिर एक switch लगा देंगे इसमें। ये देखिए जल्दी स्टार्ट हो गया। जब ये कट इसका वर्क करना बंद कर दिया तो इंडिकेटर इसका नॉर्मल जलता रहेगा, ब्लिंक नहीं करेगा। अब हम वोल्टेज बढ़ाते हैं, दो सौ पचास वोल्ट पर ले जाकर एक कट इसका सेट कर देंगे। ये देखिए, ये भी तो फिलहाल बिना सेट किए ही काम कर रहा है, लेकिन अगर हमें सेट करना हो तो उसका तरीका भी आपको बता देते हैं। ये देखिए, ये प्रीसेट है, इस प्रीसेट से इसकी सारी सेटिंग्स होती हैं। तो अभी हम थोड़ा सेटिंग गड़बड़ करेंगे। ये देखिए, हमने कट की सेटिंग से गड़बड़ कर दी। ये अब दो सौ पचास वोल्ट से कुछ ऊपर जाकर कट कर रहा है। थोड़ा और बिगाड़ते हैं सेटिंग को।
ये देखिए अब ये दो सौ अस्सी वोल्ट पर जाकर कट कर रहा है। तो इसे कट करने का तरीका आपको बता देते हैं। हम दो सौ पचास वोल्ट पर लेकर जाएंगे इसे आउटपुट पर, बिना किसी बिना कोई कट किए, यानी रिले हमारी कोई भी ऑन नहीं होना चाहिए। अब हम इसे पे सेट से सेट कर देंगे। ये देखिए हमने एक ही बार सेट किया। अब ये ऑटोमेटिक हमारे फाइव स्टेप्स खुद ही सेट हो गए, हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी। ये देखिए बीच में मीटर ऑफ है हमारा, जैसा आपको बताया था connection करते समय। इनपुट वोल्टेज जो हम इसके अंदर इनपुट वोल्टेज दे रहे हैं, ये देखिए, और ये आउटपुट वोल्टेज जो हम इसके अंदर आउटपुट वोल्टेज दे रहे हैं।